हेलो प्यारे बच्चों, मैं SATISH GOYAL, LECTURER IN PHYSICS। आज हम आपके लिए एक वीडियो लाए हैं। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Fill in the blanks, True False, MULTIPLE CHOICE QUESTIONS। ये सारे के सारे क्वेश्चंस एक एक नंबर वाले क्वेश्चन हैं, वन मार्क के क्वेश्चन हैं। और इस वीडियो में लेसन कौन सा रहेगा हमारा? विधुत लेसन रहेगा 10th SCIENCE में से। और इस वीडियो में हम तीन पार्ट्स में वीडियो को डिस्कस करेंगे। फर्स्ट जो वीडियो रहेगी उसमें हम डिस्कस करेंगे Fill in the blanks, second में True False, तीसरे में MULTIPLE CHOICE QUESTIONS। आप हर एक वीडियो को ध्यान से देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ये सारी की सारी वीडियोस आपके एग्ज़ाम में बहुत ही यूज़फुल रहेंगी। Let's start Fill in the blanks. दिए गए प्रश्नों को ध्यान से पढ़ें, उत्तर देते समय थोड़ा विचार करें। जब भी क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आएगा उसको ध्यान से पढ़ें और पढ़ने के बाद उसके आंसर के लिए आप थोड़ा सा सोचिए। प्रश्न की डिस्कशन और अगली स्लाइड में दिए गए उत्तर के साथ अपना उत्तर मिलान करें। मतलब जब भी क्वेश्चन में आपको पूछा जाए कि इसका आंसर क्या होगा, तब आप उसके उत्तर के साथ साथ जो डिस्कशन दी होती है, क्योंकि क्वेश्चन जब स्क्रीन पे आएगा तब आपसे डिस्कस भी करेंगे इसका आंसर ऐसा होगा, इसका ऐसे आएगा, और साथ में आपको उत्तर भी बताएंगे। तो आपने जो उत्तर पहले सोचा था और जो हमने उत्तर बताया है या बताएंगे, तो आप अपना उत्तर हमारे उत्तर से मिलान अवश्य करें। इससे क्या है, आपको सही और गलत उत्तर का पता चलेगा। चलिए शुरू करते हैं Fill in the blanks। पहला प्रश्न, वन वाट घंटा, एक वाट घंटा डैश जूल के बराबर होता है। बच्चों एक इसमें एक बात बता दें आपको, जो वन वाट सेकेंड ये किसके बराबर होता है, ये वन जूल के बराबर होता है। अगर ये चीज़ आपको ध्यान में रह जाती है तब आपको इस तरह के कोई भी प्रश्न आ जाए आप आसानी से हल कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन में दिया हुआ है वन वाट घंटा डैश जूल के बराबर होता है। वन वाट घंटा यानी कि वन वाट घंटा, वन जो आर होता है, एक घंटा होता है, कितने सेकंड के बराबर होता है, ये बराबर होता है छत्तीस सौ सेकंड के बराबर। और साथ में क्या लगा हुआ है, वॉट, कैपिटल में डब्ल्यू लिखते हैं हम। वॉट और सेकंड मिलके क्या बन जाते हैं, जूल बन जाता है। सो क्या आंसर आ गया, छत्तीस सौ जूल। छत्तीस सौ कहना गलत है, three six zero zero, three thousand six hundred, तीन हज़ार छः सौ, तीन हज़ार छः सौ जूल। सो हमारा आंसर आ जाएगा तीन हज़ार छः सौ जूल। ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जूल बटा कुलाम डैश के बराबर होता है। जूल, जूल किसका मात्रक होता है? जूल होता है कार्य का। कुलाम किसका मात्रक होता है? आवेश का, विद्युत आवेश का। ठीक है, और कार्य बटा आवेश किसके बराबर होता है? विभवांतर के बराबर होता है। किसके? विभवांतर, या फिर कहें तो विभव के बराबर होता है। और जूल बटा कुलाम यानी कि जो यहाँ पर आंसर आएगा वो विभवांतर का मात्रक आएगा। विभवांतर का मात्रक क्या होता है? Volt. Let's check the answer, volt. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन, एक विद्युत परिपथ में एक एमीटर हमेशा डैश क्रम में जुड़ा होता है। विद्युत परिपथ में पहले तो आपको बता दें कि एमीटर को कैसे दर्शाया जाता है, एमीटर का क्या सिंबल होता है, क्या प्रतीक होता है। ठीक है, ये एक एमीटर को दर्शाता है। इसको हमने लगा दिया किसी के साथ, किसके साथ? किसी के साथ, एक विद्युत उपकरण के साथ। ये वाला विद्युत उपकरण है, या फिर कहें तो यहाँ पर अगर बात करें जिस तरह का ये चिन्ह दर्शाया हुआ है, ये एक प्रतिरोधक है, प्रतिरोधक, और इसको अटैच किया हुआ है, जोड़ा गया है एक बैटरी के साथ, और फिर उसके बाद यहाँ पर लगाया गया है एक कुंजी लगाई गई है। कुंजी को हमने जोड़ दिया है, कनेक्ट कर दिया है, सर्किट हमारा चालू है। ठीक है, और ये हमारा जो है एक बैटरी का सिंबल है, प्रतीक है, ये एक प्रतिरोध है, ये क्या है? एमीटर है। अब ये जो एमीटर है इसको इस प्रतिरोधक के साथ जोड़ा गया है। जो इस तरह का जोड़ना है, मतलब ये वाली तार तो कहीं किसी और के साथ जुड़ रही है, ये वाली तार इसकी किसी और के साथ जुड़ रही है, और लेकिन इन दोनों की आपस में सिर्फ एक ही तार जुड़ रही है। तो इस तरह से जोड़ने को बोलते हैं श्रेणी क्रम। कौन सा क्रम? श्रेणी क्रम, श्रेणी क्रम बोलते हैं। अब इसका उत्तर देखते हैं। इसका उत्तर है श्रेणी क्रम, यानी कि विद्युत परिपथ में जो एमीटर होता है उसको हमेशा श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। क्यों श्रेणी क्रम में लगाया जाता है? वो इसलिए श्रेणी क्रम में लगाया जाता है क्योंकि श्रेणी क्रम में जो विद्युत धारा होती है एक समान रहती है। जितनी विद्युत धारा एमीटर में से गुजरेगी उतनी ही विद्युत धारा किसी दी गई जो भी विद्युत की उपकरण होती है उसमें से गुजरेगी। तो इस तरह से अगर जब भी हमें इसमें से विद्युत धारा मापनी है, इसमें से विद्युत धारा मापनी है गुजरने वाली, तो हम दिए गए उपकरण एमीटर को हम श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे और वहाँ पर जो विद्युत धारा को माप लेंगे।
बच्चों, हमने इस क्वेश्चन में एक तो ये जाना कि श्रेणी क्रम होता क्या है और श्रेणी क्रम में जोड़ते क्यों हैं, ठीक है, और बहुत सारे जो चिन्ह हैं उनके बारे में जाना। हम श्रेणी क्रम के साथ साथ अगले प्रश्न में समांतर क्रम के बारे में भी जानेंगे। चलिए चौथे प्रश्न की ओर। एक वोल्ट मीटर हमेशा एक विद्युत परिपथ में डैश क्रम में जुड़ा होता है। ठीक है, पहली बात तो आपको एक जो वोल्ट मीटर को जोड़ के दिखाते हैं किसी विद्युत परिपथ में। ठीक है, एक सेल जोड़ा हुआ है और इसके साथ आपको क्या जोड़ा के दिया हुआ है, एक कुंजी जो है। पिछले क्वेश्चन में हमने आपको कैसे जोड़ के दिखाया था, इस तरह का सिंबल दिखाया था। ठीक है, ये भी एक कुंजी है, ठीक है, और ये भी एक कुंजी है। ये वाली जो कुंजी है बंद कुंजी है, ठीक है, ये सर्किट को चलाती है, यहाँ पिन डली हुई है। तो अब इस चीज़ को, इस उपकरण को, वोल्टमीटर को इस प्रतिरोधक से जोड़ा गया है। कैसे जोड़ा हुआ है? श्रेणी क्रम में जोड़ा हुआ है। क्या श्रेणी क्रम में वोल्टमीटर जोड़ा जाता है? नहीं, ये जोड़ना गलत है, गलत है, बिल्कुल सही बच्चों, गलत है ये। इसको कैसे जोड़ा जाएगा? इसको जोड़ा जाएगा इस तरह से, यानी कि जब इसको जोड़ना है तो इसकी इसकी एक वायर इसकी दूसरी वायर से, इसकी एक वायर इसकी दूसरी वायर से, यानी कि मतलब दोनों की दोनों वायर आपस में जुड़ी होनी चाहिए, इसकी वायर आपस में जुड़ी होनी चाहिए। तो इस तरह की जो अरेंजमेंट होती है, इस तरह की जो बनावट होती है, इसको बोला जाता है समांतर क्रम। ठीक है, जो पहले बनाया था इसी इसी क्वेश्चन के अंदर वो था श्रेणी क्रम, लेकिन वोल्ट मीटर जो होता है वो हमेशा समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। क्यों समांतर क्रम में जोड़ा जाता है? क्योंकि जितना विभवांतर इसको मिल रहा है उतना ही विभवांतर इसको भी मिलेगा। जब हमें इसके अक्रॉस, इसके दोनों सिरों के में से जो विभवांतर है, में विभवांतर है, वही विभवांतर इसके पास होगा, तब ही हम ये वाला जो उपकरण है ढंग से विभवांतर को माप पाएगा। तो यानी कि इस प्रश्न का जो निष्कर्ष क्या निकलता है, वोल्ट मीटर हमेशा समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। इस प्रश्न में बच्चों हमने क्या सीखा कि समांतर क्रम क्या होता है। मैं एक उदाहरण देकर बताता हूँ, आप बताइएगा ये कौन सा क्रम है, समांतर या श्रेणी? ठीक है, आपने सही बताया कि जो ये वाला पहला दूसरा है, पहला और दूसरा क्या है आपस में समांतर क्रम में है। ये तीसरा है, जो ये तीसरा प्रतिरोधक है वो पहले और दूसरे के जो तुल्य प्रतिरोध आएगा उन दोनों के क्या है, ये श्रेणी क्रम में है। ठीक है बच्चों, तो ये श्रेणी क्रम में है।
तो आपको उम्मीद करता हूँ कि आपको समांतर क्रम और श्रेणी क्रम के बारे में पता चल गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है, कोई समस्या आ रही है प्रश्नों को समझने में, तब आप कमेंट बॉक्स में जाइए और वहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए अपने प्रश्न को पूछ सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न, सेल के प्रतीक के रूप में लंबी लाइन सेल के डैश टर्मिनल को दर्शाती है। ये एक इलेक्ट्रिक सेल है, विद्युत सेल है, जिसमें एक जो साइड है बड़ी है, दूसरी क्या है छोटी है। बड़ी वाली जो टर्मिनल होता है, बड़े वाला जो सिरा होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? पॉजिटिव। हिंदी में बोले तो धनात्मक। ये छोटी वाली को क्या बोलते हैं? नेगेटिव। हिंदी में बोले तो ऋणात्मक। क्या उत्तर आएगा इसका? धनात्मक। बड़ी वाली को धनात्मक, छोटी वाली को ऋणात्मक। बच्चों, इसमें प्रश्न के साथ साथ हम एक अन्य जानकारियां भी प्राप्त कर रहे हैं। क्वेश्चन में पूछा गया था बड़ी लाइन के बारे में, बड़े टर्मिनल के बारे में पूछा गया था कि कौन सा टर्मिनल होता है, पॉजिटिव या नेगेटिव। तो हमने नेगेटिव टर्मिनल के बारे में भी आपको इसमें बताया है। नेक्स्ट प्रश्न, छठा प्रश्न, दस की पावर सोलह ओम मीटर मान की उच्च प्रतिरोधकता वाले पदार्थ को डैश कहा जाता है। मतलब इतना ज़्यादा प्रतिरोधकता है उसकी, इतनी ज़्यादा प्रतिरोधकता है तो वो अपने में से विद्युत को बहुत ही कम मात्रा में गुजरने देगा। वो पदार्थ जो अपने में से बहुत ही कम मात्रा में विद्युत को गुजरने देते हैं वो पदार्थ विद्युत के कुचालक कहे जाते हैं। सातवां प्रश्न, एक कूलम आवेश बनाने के लिए प्रयुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। एक कूलम चार्ज, ठीक है, आप बोलोगे कि एक कूलम चार्ज थोड़ा सा होगा, हमें थोड़ा सा लगता है लेकिन वैसे बहुत होता है। एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज होता है? माइनस का चार्ज होता है one point six into ten power minus nineteen coulomb charge होता है, ठीक है, वन इलेक्ट्रॉन के ऊपर। तो यानी कि इतना जो चार्ज है वो कौन कैरी करता है? One electron. One point six into ten raise to power minus nineteen coulomb charge वो किस पे होता है? वन इलेक्ट्रॉन पर। वन कूलम चार्ज कितने पे होगा? One upon One point six into ten raise to power minus nineteen. जब इस वैल्यू को, इस वैल्यू को सोल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आंसर आएगा? Six point two five into ten raise to power eighteen. Okay, let's check the answer. Six point two five into ten raise to power eighteen. Okay, तो बच्चों इस न्यूमेरिकल को दोबारा देखिएगा, वीडियो को बैक करके दोबारा देखिएगा कि हमने क्या किया, और अगर फिर भी कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो six point two five into ten raise to power eighteen electron मिलकर एक कूलम चार्ज बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन, विद्युत धारा एक डैश राशि है। यहाँ आप क्या पूछ रहे हैं, जब याद होगा आपको नाइन्थ क्लास में आपने किया था अदिश राशि सदिश राशि के बारे में किया था। तो अदिश राशियाँ सदिश राशियाँ, जैसा कि आपने सुना हुआ है, विद्युत धारा जो होती है किसी दिए गए सेल या बैटरी के धनात्मक सिरे से ऋणात्मक पॉजिटिव सिरे से नेगेटिव सिरे की ओर बहती है, पर फिर भी यह एक क्या है, अदिश राशि है। कौन सी राशि? अदिश राशि है। क्यों? जैसे कि आप जानते हो कि अगर किसी तार में से करंट फ्लो कर रहा है, करंट बह रहा है, अगर वो उस तार को मोड़ दिया जाए तो क्या नेट करंट क्या है, ज़ीरो हो जाता है? नहीं होता ऐसा। क्यों नहीं होता? क्योंकि जो विद्युत धारा होती है वो वेक्टर के नियमों को फॉलो नहीं करती है, क्योंकि तार में से करंट तो फ्लो कर ही रहा है, विद्युत धारा तो प्रवाहित हो ही रही है। तो वहाँ पर, यहाँ पर विद्युत धारा जो होती है एक अदिश राशि है। अदिश मतलब जिसको दर्शाने के लिए सिर्फ इसके मान की ही आवश्यकता होती है, इसकी दिशा की आवश्यकता नहीं होती है। दिशा की आवश्यकता सिर्फ वहाँ होती है जहाँ हम प्रतिरोधों की बात कर रहे हैं कि इसमें से करंट फ्लो कर रहा है और विद्युत धारा जो बह रही है वो किसी भी दिए गए सेल के धनात्मक सिरे से ऋणात्मक सिरे की ओर जा रही है। अगला प्रश्न, नौवां प्रश्न, अधिकतम प्रतिरोध जो चार ओम मान के नौ एक समान प्रतिरोधों का उपयोग करके प्राप्त किया जा सकता है। यानी कि आपके पास चार ओम के नौ प्रतिरोध हैं। प्रतिरोध का जो सिंबल होता है वो ये है, चार ओम मान के नौ प्रतिरोध हैं, इस तरह के नौ प्रतिरोध हैं। तो आपको बता दें अधिकतम प्रतिरोध कैसे प्राप्त किया जाता है। जब भी जो ये प्रतिरोधक होते हैं, जब इनको श्रेणी क्रम में लगाते हैं, ये श्रेणी क्रम है ना, पिछले हम डिस्कस कर चुके हैं समांतर क्रम क्या होता है, श्रेणी क्रम क्या होता है। ये श्रेणी क्रम है या समांतर क्रम है, पहले ये बताइए। जी हाँ, ये श्रेणी क्रम है। मतलब ये मान लो कि जब आप खेल खेलने लगते हो, खेलते हुए क्या करते हो, एक जो बच्चा होता है, ठीक है, एक बच्चे के दोनों हाथ ये हैं, दूसरा बच्चा है, दूसरे बच्चे के दोनों हाथ हैं, ये इस तरह से आपस में पकड़े हुए हैं। मतलब एक बच्चे का एक हाथ, दूसरे बच्चे का एक हाथ, अगले बच्चे के साथ इसी तरह पकड़े हुए हैं। ये सारे बच्चे आपस में क्या होते हैं, श्रेणी क्रम में हो जाते हैं। वही चीज़ इसके साथ है। श्रेणी क्रम में जब भी प्रतिरोधों को जोड़ा जाता है तो जो तुल्य प्रतिरोध होता है, मतलब सबका जो नेट प्रभाव होता है, इफेक्ट होता है, वो क्या है, आपस में जुड़ जाता है। वो कैसे आता है, इन सबके जुड़ने से आता है। हमारे पास कितने प्रतिरोध हैं, नौ प्रतिरोध हैं। और इसका फार्मूला क्या रहेगा, इसका फार्मूला रहता होता है जो तुल्य प्रतिरोध होता है R one plus R two plus R three and so on, जुड़ते जाएंगे। अगर तीन प्रतिरोध होते तो तीनों जुड़ जाते, चार होते चार जुड़ते। अभी हमारे पास कितने प्रतिरोध हैं, हमारे पास हैं नौ प्रतिरोध। नौ प्रतिरोध, सबकी सबकी जो वैल्यू क्या है, सबका मान क्या है, चार ओम। सबकी सब क्या आपस में जुड़ जाएंगे। जुड़ने के बाद कितनी जो आंसर आ जाएगा हमारे पास, छत्तीस ओम। हमारा आंसर आ गया छत्तीस ओम। चलिए अगले प्रश्न की ओर। इस प्रश्न में विद्युत फ्यूज की तार उस पदार्थ की बनी होती है जिसका गलनांक बहुत डैश होता है। फ्यूज़ क्या होता है? फ्यूज़ क्या होता है? फ्यूज़ एक ऐसा पदार्थ होता है, फ्यूज़ एक ऐसा पदार्थ होता है जो किसी विद्युत सर्किट में लगा होता है और आगे किसी यंत्र के साथ श्रेणी क्रम में लगा होता है। और ये क्यों लगा होता है? वो इसलिए लगा होता है, कई बार क्या होता है, जो बाहरी जो स्रोत होते हैं, जहाँ से भी हम बिजली ले रहे हैं, वहाँ से बहुत अधिक मात्रा में करंट आने लग जाता है, विद्युत धारा आने लग जाती है। तो उस स्थिति में जो हमारे ये विद्युत उपकरण हैं वो ख़राब होने की स्थिति पैदा हो जाती है। इस स्थिति को बचाने के लिए यहाँ पर एक यंत्र लगा दिया जाता है जिसे बोलते हैं विद्युत फ्यूज़ बोलते हैं। ये विद्युत फ्यूज़ क्या करता है, इसका जो पदार्थ होता है ये इसका गलनांक मतलब पिघलने का तापमान बहुत ही कम होता है। कम होने के कारण क्या होता है, जैसे ही विद्युत करंट या विद्युत धारा बहुत ज़्यादा बहती है तब ये गर्म होके पिघल के टूट जाता है और सर्किट को तोड़ देता है। और तोड़ने के बाद क्या होता है, जो बाकी हमारे यंत्र हैं, ये वाले यंत्र जो लगे हुए हैं, इन तक विद्युत धारा नहीं पहुंचती है और ये जो पदार्थ हैं या पदार्थ नहीं कहेंगे, ये जो उपकरण हैं खराब होने से बच जाते हैं।
ठीक है, तो यानी कि जो ये फ्यूज जो वायर है या पदार्थ है, इसका जो पदार्थ होता है उसका गलनांक क्या होता है, बहुत कम होता है। बच्चों, इस वीडियो में हमने 10 प्रश्न किए हैं, Fill in the blanks की फॉर्म में किए हैं, थे तो एक क्वेश्चन ही थे। और अगली वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे वो होगा सही या गलत, ट्रू या फॉल्स जो क्वेश्चन होते हैं वो हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर। और अगर आप अगली वीडियो देखना चाहते हैं देन प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पर जो MCQ आप देख सकते हैं, सही या गलत जो क्वेश्चंस हैं वो भी देख सकते हैं। अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe my channel. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी देन प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a nice day.